नमस्कार, हम सब कैसे हैं? Welcome back to my channel. आज मैं Home Tour दे रही हूँ और ये घर बिल्ड हुई है 1893 में और ये सिटी ने रिकॉग्नाइज़ किया है हिस्टोरिकल हाउस बोलकर, उसीलिए ये प्लग देके गया है ये घर के लिए। और ये प्लग घर के सामने में ऐसा करके लगा के रखते हैं, जो जो हाउस हिस्टोरिकल हिसाब से रिकॉग्नाइज हुआ है। और ये देखिए लेटर बॉक्स है, ये भी एंटीक लेटर बॉक्स है। ये इसके पीछे में जो डोर ओपन करते हैं और इसी में लेटर मैन या लेटर वुमन लेटर रख कर जाते हैं और हम लोग इधर से लेटर पिक करके घर पे लेकर आते हैं। ये लेटर बॉक्स स्टैंड में दो बड़ा सा स्क्रू, दो नहीं चार स्क्रूज है, वो चार फोर स्क्रूज हमारा ये बरंदा के वुड के साथ कनेक्टेड है, I mean screw इन किया हुआ है और उसीलिए ये गिरता नहीं है। और अब देखें ये हमारे सामने बरंदा का साइड में भी स्टेप्स है, हम लोग इधर से भी अं, अंदर नहीं साइड पे ड्राइवर में हम लोग जा सकते हैं। और नहीं तो कोई गेस्ट अगर आता है साइड में गाड़ी पार्क करके फिर वो साइड स्टेयर से हमारे फ्रंट डोर में आ जाते हैं। और देखिए ये फ्रंट डोर में की होल और ओपन हैंडल कितना सुंदर है, कितना बड़ा सा। अब ये दिख, दिखता ही नहीं है। और अब आ गए हैं हमारे फ्रंट डोर, दो है, बाहर का शीशा का एक है और अंदर में वुडन, और पूरा वुडन का हाफ पैनल। ये घर का ज़्यादातर घर पे पूरा हाफ पैनल प्योर वुड का लगा हुआ है। और सेकंड डोर, सेकंड डोर में देखें सेम थिंग, की होल कितना सुंदर है। ये घर पहले ज़माने में इतना सारा वुड अवेलेबल था बोल के चारों तरफ सिर्फ वुड और वुड से ही काम किया हुआ है। अभी किसी के पास अगर पैसा भी हो लेकिन इस तरह का प्योर वुड मिलता भी नहीं है और ना ही इस तरह का हैंडी पर्सन ही मिलेगा जो आप लोगों को इतना सुंदर सा दरवाज़ा बना के दे या you know wall का भी ये पैनल बना कर दे सकते हैं। अब मैं दिखा रही हूँ living, not living room, dining area से एंट्रेंस, हॉल का एंट्रेंस। और हम लोग जब ये घर देखने आए थे, प्रीवियस ओनर ने हम लोगों को ये मेन एंट्रेंस से सीधा इधर पे लेकर आया था। और ये सेक्शन ये घर का सबसे बेस्ट एरिया है और हम लोगों को एक्सप्लेन भी कर रहे कर रहा था। ये पूरा जितना भी काम किया हुआ पूरा हैंड हैंड वर्क है। और ये देखिए शैंडलियर, ये भी ओरिजिनल शैंडलियर है। मैं बहुत बार सोचती हूँ ऑक्शन में ये सेल कर दूँ क्योंकि हंड्रेड, हंड्रेड ईयर्स पुराना है बोल के, लेकिन जोगी ने बोलता है बिल्कुल हाथ नहीं लगाओ। और, और बहुत दिन स्पेशली विंटर में हमारा इधर पे बहुत ही डार्क रहता है, तो मैंने बहुत दिन ही लाइट ऑन करके रख देती हूँ। और देखिए ये बाहर का जो शीशा ऑरेंज कलर का शीशा से बना हुआ है, इसका रिफ्लेक्शन होने से मुझे मैं बहुत ही ये शैंडलियर जब मैं वो डस्टिंग करती हूँ, इसमें थोड़ा सा विनीगर, डिश वॉशर का सोप और और थोड़ा सा बेकिंग सोडा, ये तीनों मिक्स करके स्प्रे बॉटल से स्प्रे कर करके मैंने डस्टिंग कर लेती हूँ, लेकिन बहुत ही कम डस्टिंग करती हूँ। हमारे इधर पे ज़्यादा धूल होती नहीं है, जैसा इंडिया में सबको बोलते हैं ना, जो एक दिन अगर आप झाड़ू नहीं लगाए तो गंदा हो जाता है, इधर पे उतना उतना डस्टिंग करना नहीं पड़ता है, क्योंकि पूरा विंडो तो हमेशा लॉक ही रहता है। हाँ, समर पे बहुत ही गंदा हो जाता है। इस पोर्शन पे हमारे घर पे जितना भी गेस्ट आते हैं बहुत एंजॉय करता है। हम लोग तो करते ही हैं, अप्रिशिएट करते हैं। सच में उस ज़माने में कितना सुंदर सा हैंडवर्क का काम किया हुआ है, और अभी के ज़माने में किसी के पास इतना समय भी नहीं है और ना ही एक्सपीरियंस भी है। देखिए इतना खूबसूरत सा आर्ट वर्क अगर नेक्स्ट जनरेशन को भी मिलता तो कितना अच्छा होता था, लेकिन नेक्स्ट जनरेशन इसीलिए इंटरेस्टेड नहीं है क्योंकि इसमें ज़्यादा पैसा तो मिलने वाला है नहीं, ज़्यादातर आर्टिस्ट लोगों को पैसा मिलता नहीं है, उसीलिए नेक्स्ट जनरेशन भी इंटरेस्टेड नहीं हुआ है। और you know अर्थ से ये ये खूबसूरत सा आर्ट भी वैनिश हो जा रहा है। हमारे पास पहले चार चेयर का एक डाइनिंग टेबल थी और जोगी का तीन भाई उसके फैमिली और मेरे दो दीदी और उसके फैमिली, जब हम लोग सब इकट्ठा होते थे एडल्ट्स लोग भी एक साथ बैठकर खा नहीं सकता था और न ही बच्चे लोग एक साथ बैठकर खा सकता था। उसीलिए हम लोग का जब मौका मिला है तो मैंने एट चेयर का मैं ख़रीदी थी ताकि सब कोई एडल्ट लोग एक साथ बैठकर खाए और जब बच्चे लोग बैठकर खाना खाएगा तब बच्चे लोग एक साथ बैठकर खा खा सकता है खाना। लेकिन अभी देखिए सब बच्चे लोग भी बड़े हो गए हैं, इकट्ठा कोई आता नहीं है और और ये चेयर और टेबल अब मैं सोचती हूँ बहुत बड़ा हो गया है। ऐसा ही होता है भगवान की मर्जी। ये कॉर्नर पीस हम लोग प्रीवियस ओनर से ख़रीदे हैं। जोगी के पास बहुत सारा कलेक्टिव आइटम है, वो ठीक से डिस्प्ले नहीं कर सकता था, लेकिन अभी भी तो थोड़ा सा ही इधर पे रखा है और ज़्यादातर सब सामान पैक करके ही बॉक्स के अंदर में रख दिया है। चलिए मैं इसको खोल कर दिखाती हूँ इसके अंदर में क्या क्या है। ऊपर में माँ दुर्गा का ये ठाकुर मुझे मेरी दीदी इंडिया में गई थी वो मुझे दी थी, और उसके बाद सिल्वर का सब दुर्गा, लक्ष्मी लक्ष्मी माता, गणेशा और और एक लक्ष्मी माता, दो सिल्वर का है। और उसके नीचे में ये भी किसी ने जोगी को कामधेनु गाय गिफ्ट दिया था, ये बहुत ही खूबसूरत सा है। और ये राधा कृष्ण हमारा बहुत ही अच्छे दोस्त कैलकाटा में रहता है, बॉबी और दर्शना और उसके बेटी चीकू। मैं थोड़े से चिंतित थी, इतना सुंदर हम लोग इतना दूर तक ला सकते हैं कि नहीं, लेकिन जोगी ने बहुत अच्छे से बबल पेपर से अच्छे तरह से पैक करके अपने हैंड में कैरी करके you know hand bag में कैरी करके लाया था। और हम लोग जब अनपैक किए थे, सबसे पहले मैंने चेक की कहीं पर थोड़ा सा ना टूट ना जाए, लेकिन हाँ सब बिल्कुल ठीक है, एकदम बोलते हैं ना राधे राधे। जोगी पहले इंडिया में कहीं पर भी जाता था, सबसे पहले वो लोकल गणेशा खरीदता था, इसीलिए जोगी के पास बहुत सारा डिफरेंट टाइप का गणेशा है। और ये सब गणेशा का प्राण प्रतिष्ठा नहीं हुआ है, उसीलिए मैं इस तरह मैं इधर पे रख सकती हूँ। अगर प्राण प्रतिष्ठा होता तो मैंने भगवान घर पे रख रखती।
ये पेंटिंग मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, कितना कलरफुल है, ब्राइट कलर। और ये पेंटिंग जोगी इंडिया में गया था एक स्कूल में विजिट करने के लिए, तो उसमें एक स्टूडेंट ने अपने हाथों से पेंट करके उसको दिया था। और वो आर्टिस्ट जो है अपना नाम नहीं लिखा है, लेकिन बहुत ही प्यारा सा।
देखिए ये ऊपर में जो कैमल्स है, ये हम लोग राजस्थान में खरीदे थे, हैंडमेड बना हुआ है लेदर का। और रात को हम लोग इधर पे स्विच ऑन कर देने से इस तरह से खूबसूरत सा लाइट्स, बहुत तरह का डिफरेंट डिफरेंट लाइट्स ऑन हो जाती है और देखने में बहुत ही खूबसूरत लगती है और हम लोग एंजॉय करते हैं। देखिए लाइटिंग की वजह से कितना खूबसूरत सा लग रहा है। राधे राधे। मेरे पास एक ही अच्छा अच्छी तरह का डाइनिंग ये सेट है और मैं वाइट कलर का इसीलिए पसंद करती हूँ ताकि किसी भी सीज़न पे मैं यूज़ कर सकती हूँ।
एक ज़्यादातर मैं दूसरा कॉर्नर से दिखा रही हूँ। एक चीज़ मैं बोली ही हूँ, ये घर 130 इयर्स ओल्ड, तो ये, ये डोर देखिए, इसको पॉकेट डोर बोलते हैं। ये ऐसा हैंडल निकालने के लिए ये जो है बटन आप प्रेस करके इसको पकड़ोगे और इस तरह से एक हाथ से मैं हाथ में लग गया क्योंकि एक हाथ से मैं पुल कर रही थी और एक में। तो ये पॉकेट डोर मैं मैं पूरा बंद करके नहीं दिखा रही हूँ। व्हील के साथ से ये डोर ऊपर से हैंग किया रहता है तो इसको मेंटेन करना पड़ता है।
मुझे मालूम है ये ब्लॉग बहुत बड़ी हो चुकी है, लेकिन मैं अपने मेमोरी में रखने के लिए ये ब्लॉग में बड़ी रखी हूँ। और थैंक यू सो मच आप मेरे साथ रहने के लिए। और आप अगर नए हैं तो प्लीज़ कम्युनिटी में जाके कमेंट करें, आप मेरे दोस्त हैं और मैं आपको नेक्स्ट डे सब्सक्राइब बैक करूँगी। Thank you so much.